Good morning student, welcome to my channel Solan Education Patna. आज हम लोग इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का यूनिट फाइव का ये पार्ट टू है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। पार्ट वन आपके आ, आपको अपलोड कर दिया गया है आ, मेरे चैनल Solan Education Patna पे। जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं उस वीडियो को जाकर देखें, ठीक है। आज हम लोग जो नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं, आज का जो पहला क्वेश्चन है वो हमारा है the velocity ratio the velocity ratio the velocity ratio of simple wheel and axle. कौन सा wheel axle? Simple wheel and axle with D, capital D and small D diameter of effort and wheel. कहता है कि डायमीटर ऑफ एफर्ट डी है और हमारा जो व्हील का डायमीटर डी है, तो हम लोग पता है कि जो हमारा वेलोसिटी रेशियो जो होता है वो डिस्टेंस या displacement moved by effort divided by distance moved by load. तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, capital D by small D जो हमारा होगा वो हमारा वेलोसिटी रेशियो होगा किसका? सिंपल व्हील एंड एक्सल का। Answer D is the right answer of first question first, ठीक है। तो हमारा जो वेलोसिटी रेशियो हो जाएगा सिंपल व्हील एंड एक्सल का capital D by small D, ठीक है। उसके बाद उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें हम लोग देखते हैं कि the velocity ratio of differential wheel and axle, ठीक है। डिफरेंशियल व्हील एंड एक्सल के लिए बताए थे, फार्मूला हम डिराइव भी किए हैं। अगर जो लोग को दिक्कत है वो हमारे चैनल पे जा कर के देख सकते हैं और वहाँ पे डिराइव किया गया है डिफरेंशियल व्हील एंड एक्सल का, उसमें फार्मूला होता है two D divided by D one minus D two, ठीक है। याद करने के लिए हमने बताया था जो वेलोसिटी रेशियो होता है वो two D divided by D one minus D two, answer जो हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा। और सिंपल व्हील एंड एक्सल से रिलेट करने के लिए बताए थे कि जो हमारा कैपिटल डी होता है उसको दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं और डी को हम लोग D one minus D two करते हैं, क्योंकि हम ये भी बताए थे स्टूडेंट कि जो हमारा डिफरेंशियल व्हील एंड एक्सल होता है उसमें दो व्हील दो एक्सल होता है और एक व्हील होता है, ठीक है। बट जो हमारा सिंपल व्हील एंड एक्सल होता है उसमें एक व्हील होता है और एक एक्सल होता है। जब दो व्हील होता है तो डिफरेंस लेकर के, दो एक्सल होता है तो डिफरेंस लेकर के हम D one minus D two और दो से ऊपर क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं कि डिफरेंशियल में दो होता है तो दो से मल्टीप्लाई कर दें और दो है तो डिफरेंस कर देंगे D one minus D two. अगर अभी भी दिक्कत है तो कैसे डेरिवेशन करते हैं वो जा कर के प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं यूनिट फाइव का। अगर लाइक, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करते रहिए और दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए, ठीक है, ताकि और भी जो स्टूडेंट हैं उनको सीखने का मौका मिले, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा कहता है differential pulley block has a smaller diameter, ठीक है, स्मॉलर जो डायमीटर दिया है और लार्जर डायमीटर दिया है, यानी कैपिटल जो डी दिया है हंड्रेड एम एम दिया है और स्मॉल जो डी दिया है वो हमारा एट्टी एम एम दिया है। कितना दिया है, एट्टी एम एम, ठीक है। अब पूछ रहा है कि what is the velocity ratio of differential pulley block. तो डिफरेंशियल पुल्ली ब्लॉक का जो वेलोसिटी रेशियो होता है ना, वेलोसिटी रेशियो बराबर फार्मूला होता है हमारा two D divided by capital D minus small D, ठीक है। वैल्यू पुट कर देंगे तो टू डी का value hundred divided by hundred minus eighty, ठीक है। अब इसी को देखेंगे तो two hundred divided by twenty और ट्वेंटी से ट्वेंटी कटेगा, बचेगा टेन। आंसर जो हमारा B, B is the right answer. So अगर डिफरेंशियल पुल्ली ब्लॉक का डिफरेंशियल पुल्ली ब्लॉक है तो हम डिफरेंशियल पुल्ली ब्लॉक के वेलोसिटी रेशियो को भी याद करने के लिए बताए थे कि हमारा जो डिफरेंशियल टर्म आ जाए तो हमको क्या करना है, डिफरेंशियल व्हील एंड एक्सल का फार्मूला हमको पता था two D divided by D one minus D two. अगर डिफरेंशियल पुल्ली ब्लॉक कर दे तो उसमें कैपिटल डी वन को हम लोग कैपिटल डी से रिप्लेस कर देंगे और डी टू को स्मॉल डी से रिप्लेस कर देंगे और वो बन जाएगा हमारा डिफरेंशियल पुल्ली ब्लॉक। स्टूडेंट ये जो यूनिट फाइव है ये सबसे इजी टॉपिक है, आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर इससे पा सकते हैं subjective as well as objective question में, इसीलिए इस यूनिट को आप कभी नेगलेक्ट मत कीजिए, ठीक है। इस यूनिट को बहुत अच्छे से पढ़िए ताकि कम से कम पाँच से आठ नंबर, ठीक है, आठ नंबर आपका कोई आ, आ, बहुत अच्छे से आसानी से आ सकता है पाँच से आठ नंबर। इसीलिए आप इसको थ्योरेटिकली और वेटेज इसका कम से कम दस आएगा। अगर आप सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव मिला दें तो दस नंबर का आपका पोर्शन है ये, और वो आसानी से गलत होने का भी चांस नहीं है। इस तरह से आप इस इस चैप्टर को, यूनिट फाइव को आप कभी भी गलती से भी इसको नेगलेक्ट मत कीजिए, इसको पढ़ के जाना है और अच्छे से पढ़ के जाना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन बॉम्ड व्हील, ठीक है, ये जो बॉम्ड गियर पुल्ली ब्लॉक है, worm gear pulley block, if you double the number of teeth on the worm wheel, कहता है then velocity ratio क्या होगा। अब देखिए ना वेलोसिटी रेशियो क्या होगा, अब तो ऑब्जेक्टिव है तो आप नहीं जानते हैं तो ये मार दीजिए, बी मार दीजिए, सी मार दीजिए, कुछ भी मार दीजिए, that not matter. But इसका आंसर कैसे हम लाएंगे इसके बारे में हम जानते हैं। तो हम बॉम्ब का, अ, वॉर्म्ड गियर पुल्ली ब्लॉक का हम जो वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला बताए थे उसमें capital D divided by T, ठीक है, बाई are होता है, ठीक है, जहाँ पे डी जो डायमीटर ऑफ the wheel है और टी जो होता है number of teeth on the wheel होता है। तो आप यहाँ पे देखिए कि जो वेलोसिटी रेशियो है, वेलोसिटी रेशियो जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टी का, ठीक है। तो अगर वेलोसिटी रेशियो को डबल कीजिएगा, सॉरी, अगर नंबर ऑफ टीथ अगर डबल कीजिएगा तो वेलोसिटी रेशियो भी डबल हो जाएगा। अगर वेलोसिटी रेशियो को ट्रिपल कीजिएगा, वेलोसिटी रेशियो को भी ट्रिपल कीजिएगा, मतलब नंबर ऑफ टीथ को क्या कर रहे हैं, ट्रिपल कर रहे हैं, ठीक है। जितना गुना न-, जितना आप टीथ बढ़ाइएगा उतना ही वेलोसिटी रेशियो बढ़ेगा, क्योंकि वेलोसिटी रेशियो और number of teeth directly proportional है किसमें, बॉम्ड गियर पुल्ली ब्लॉक में। नेक्स्ट है the velocity ratio of single purchase crank, single purchase crank which can be increased by. तो हमारा सिंगल परचेज क्रैब का अगर हमारे पास वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला है तो आप इस क्वेश्चन को सही जवाब दे पाइएगा, नहीं तो नहीं दे पाइएगा। तो हमारे वीडियो पे अवेलेबल है, हमारे चैनल पे आप वीडियो अवेलेबल है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं पूरा डेरिवेशन के साथ कि सिंगल परचेज क्रैब का डेरि-, अ, क्या वेलोसिटी रेशियो होता है, मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं, ये सारा कैलकुलेशन है। और ख़ास बात यह है कि आपका लैब, लै-, लैब के लिए भी ये एप्लीकेबल है। सिंगल परचेज क्रैब और डबल परचेज क्रैब जो है हमारा लैब के एक्सपेरिमेंट में भी करना है, तो आप इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि थ्योरी के साथ साथ आप प्रैक्टिकल भी पढ़ रहे हैं। तो वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला जो होता है student L by R into T one divided by T two होता है, ठीक है, जिसमें एल जो हमारा होता है लेंथ ऑफ the rod होता है, length of the handle, sorry length of the handle होता है हमारा लेंथ, और हमारा जो टी वन होता है, अ, number of teeth on the gear and number of teeth on the pinion, ठीक है। अब देखिए कहता है कि increase the radius of the load drum. देखो आर जो है, अगर आर जो है वेलोसिटी रेशियो से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, अगर इसको बढ़ाएंगे ना, आर को बढ़ाएंगे ना, तो वेलोसिटी रेशियो घटेगा, मतलब बी ऑप्शन तो नहीं होगा। Increasing the number of teeth on the pinion, ये जो टी वन होता है ना, number of teeth on gear होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और ये जो हमारा होता है हमारा पिनियन होता है, ठीक है, पिनियन होता है, तो पिनियन के क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो increase the number of teeth on the pinion, ये गलत बात है। पिनियन का बढ़ाएंगे तो वेलोसिटी रेशियो क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। ऑल ऑफ the above नहीं होकर के आंसर हो जाएगा increasing the increasing the length of the handle, ठीक है। तो लेंथ ऑफ the handle, क्योंकि वेलोसिटी रेशियो जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या है, एल का है, तो आंसर जो हमारा हो जाएगा increasing the length of the handle, increasing the length of the handle. Next है the velocity ratio of first system of pulley with four pulley, ठीक है, फोर्थ पुल्ली के लिए वेलोसिटी रेशियो क्या होगा हमारा, तो इसका आंसर हो जाएगा, सॉरी, ठीक है, सिक्सटीन। ठीक है, आपके सिलेबस में first pulley, second pulley, third pulley, uh, syllabus में नहीं है, ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन को, अ, नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं, बट वो था तो हम इसको बता दे रहे हैं, ठीक है। जो सिक्स जो है the velocity ratio of जो हमारा फर्स्ट, अ, सिस्टम ऑफ पुल्ली जो होता है, अ, फर्स्ट सिस्टम का और फोर पुल्ली है, तो इसका हो जाएगा एन स्क्वायर, मतलब चार मतलब सोलह, एन स्क्वायर, ठीक है, तो हमारा हो जाएगा फोर का स्क्वायर मतलब सोलह। शॉर्टकट में हमको याद रख सकते हैं कि जो velocity ratio of first system of pulley है विथ फोर पुल्ली है, अगर नंबर ऑफ पुल्ली एन है तो एन स्क्वायर कर देंगे तो हमारा सिक्सटीन हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है if the number of pulley in a system is increased, कहता है कि अगर नंबर ऑफ पुल्ली अगर इंक्रीज करें, नंबर ऑफ पुल्ली अगर इंक्रीज करें, if the number of pulley in a system is equal to its velocity ratio then it is set of, set क्या है, second system of pulley, second system of pulley बोलते हैं। <clears throat> कहता है कि if the number of pulley in a system is equal to its velocity ratio, velocity ratio के बराबर हो जाए अगर नंबर ऑफ पुल्ली, तो ऐसे सिस्टम को हम लोग सेकेंड सिस्टम ऑफ पुल्ली बोलते हैं, ठीक है। सी नंबर ऑफ पुल्ली जो है इक्वल हो जाए वेलोसिटी रेशियो का, ठीक है, नंबर ऑफ पुल्ली बराबर हो जाए, इक्वल हो जाए वेलोसिटी को, तो वो सिस्टम जो होगा वो सेकेंड सिस्टम ऑफ पुल्ली कहलाएगा। Next, in a simple screw jack, in a simple screw jack, simple screw jack का भी वीडियो हमारे, अ, YouTube channel Solan Education Patna पे अवेलेबल है। जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं वो वीडियो को देखें और अपना कॉन्सेप्ट को क्लियर करें। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने फ्रेंड सर्किल में उसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करने के लिए मोटिवेट कीजिए, ताकि आपको और आपके दोस्त को अच्छे-अच्छे वीडियो हम प्रोवाइड कर पाएँ, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट, ये कह रहा है कि in a single, In a simple screw jack L L as the length of the effort wheel, P is the pitch of the screw, velocity ratio क्या होगा? तो हमने डिराइव करके बताया है कि जो वेलोसिटी रेशियो होता है सिंपल व्हील एंड एक्सल का, तो two pi L divided by pitch. Small P जो होगा, यहाँ पे दिक्कत है, यहाँ पे कैपिटल पी ही लिखा गया है, मगर आप ध्यान दीजिएगा कि पी ही, पी जो है, पी कैपिटल पी इस पूरे चैप्टर में एफर्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पी जो होगा स्मॉल पी होगा और आंसर जो हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा two pi L divided by P, where P is the pitch. The velocity ratio, velocity ratio of double threaded, ठीक है, double threaded worm gear screw jack is double than that of single threaded screw jack provided other dimension remains the same. नहीं, गलत बात है, दम गलत बात है, फॉल्स है। कह रहा है कि velocity ratio of double threaded worm gear screw jack is double than that of single threaded screw jack provided the other dimension are same. ये स्टेटमेंट ही गलत है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है। इस तरह से जो हमारा जो आज का जो टोटल क्वेश्चन था कंप्लीट किए, ठीक है। अगर वीडियो लाइक करते हैं, वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, आपको लगता है कि ये हमारे सेमेस्टर के लिए, हमारे नॉलेज के लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप इसको लाइक करें, कमेंट करें, ठीक है, और अपने फ्रेंड सर्किल में इसको शेयर करें, ठीक है। तो और भी हम, आ, क्योंकि आपके लाइक, शेयर और कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और उस मोटिवेशन को हम आपको अच्छे-अच्छे कंटेंट में चेंज करेंगे और अच्छे-अच्छे हम टॉपिक पे वीडियो बना के आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो thank you student, ठीक है, एंजॉय कीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। Thank you.